बच्चो आज मैं जानू फाज दी पर्थी बारे बहुत ही महात्मपुन जानकरी दे रहे हैं इस वीडियो नो बहुत त्यानल सुनना इस तित्ति की जानकरी बहुत ही तड़े लाहे बंद होएगी इसलिए एक एक पाइंट जिलोड सुनना ते वीडियो नो विच्चो मेडिकल किस तरह होएगा एडमिट कार्ड कि तो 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 मिलेगा तो किरे किरे प्रोसेस ने किन्ने वज़े तक तुहीं होते पर्थी बेग सकते हो और बारे सारी जानकर देतीगी इसलिए चैनल लो सब्सक्राइब करो तो नोटिफिकेशन बैल बटन जूर दबो तहां जो पर्थी होनी है ताड़ी ओ फ्लाइंग कलब ते ओपजेट जरी ग्राउंड ओथे पट्याला विखे जरी संग्रूर रोड ते है ओथे पर्थी किती जावेगी ओथे ताड़ी पर्थी विखन जा साग देओ आज पर्थी अगस्त तो विए अगस तक होनी है पर शे अगस्त तो वहीं जिस बंदा जा सकता हो ये बच्याज़त तो जा सकता है जिनने ओनलाइन रीशेश्टेशन करवाई होगे। ऊफ़ी बहुत ज्रूरी है, जरी कि 6 जून थो शुरू हो चुकी ते वे जुलाई तक के ओनलाइन रीशेशन होनी है। तेहां हो, पटे आले वळो निकली है, 6 अगस्त वी अगस्त तक जरी फ्लाइंग कलब दे ओपजेटा ओथे तड़ी पड़ती होनी है ते ओरे वास्ते हर हाल ते ज़तानों आउनलाइन रेजिस्टेशन कराऊनी पएगी 6 जून तो 20 जुलाई तक जिल यह पड़ती है फतेगड साहब बर्नाला मांसा संगरूर उते पटेयाले जिले दे ही उमीदवा सिर्फ जाना पड़ती वेखन वास्ते दुझे नों हो थे किसे नों भी अलाव नहीं कीता जावेगा पड़ती 6 अगस्तों वी अगस्तक होएगी गेट जिरा त्यान देना जिरा गेट आओ स्वेरे चार वाजे तो 9 वाजे तक की खुलेगा इसलिए ओ तो पहलो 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 पहुंचना है होएगा जिरा ताड़ा एडमिट कार्ड ते तरीक दित्ती होएगी ओस तरीक नहीं जाना अग्यों पिच्छों तहीं नहीं जाना आउनलाइन रेजिस्टेशन करोनी बहुत जुरूरी जिरे 6 जून तो शुरू हो चुकी तो वहीं जुलाई तक चलनी है एडमिट कार्ड जिरा ताड़ा रैली वास्ते परती वेखन वास्ते ताड़ा तुहीं ओनलाइन तो रेजिस्टेशन करोगे और तो जाए इमेल आईडी देता है और ते 21 जुलाई तो 5 अगस्त तक तो अनों मिल जाएगा जो नहीं मिलदा तो तो अनों एक नंबर अखीर दिता जावेगा उस नंबर ते काल करके तुहीं पुछ सागते हो जिरा उमीदवार ने कैटेगरी और ना दी केरी केरिये ने क्वालिटिक रिक्वार्मेंट की और पूरा वेरवाद थले दस रहे हैं तो तो आंगल सुनना जिरा और वेट स्टेंडर्ड जिरा जिरा हैड ऑप मेडिकल सर्विस लैटर जिरी निकली या आर्मी बोलो और मता साथ 17 तो 21 साल है पाव कि जेड़ा बच्चा एक अक्तूबर 2000 तो लेके एक एपरल 2004 वेचे जम्या है ओ आम जे जनर्नल ड्यूटी फौजी ने ओनना वास्ते अप्लाई कर सकता है उर्यस तोरी हाइट 170 cm चाहिए तो कटो कट पार 22 किलो चाहिए जे 17 साल तो 20 साल दे वेच् जेड़ा बच्चा वी जहां वी तो वद हो मर्दा और कट तो कट पार 22 किलो तो वद जेड़ा 6.5 किलो है चेस्ट जेड़ी हो 37 cm पांच सेंटी मेटर फ्लाई नहीं बएकि तो इक्वालिक केशन जेड़ी दस्वी पास होनी है टोटल मार्क्स होरे 15% होने चाहिए पर हर चेड़ी है जेडाड सर्ट्पली इसंटों सबुत हैं जेड़ा का क्या दात jest डेड़ेक के सबस्लाइक वाला थाशा भाविजिटा सेम कनेना चाहिए होने च्वंन चाहिए होनाउनदा चाहिए है जेड़ेड होना चाहिए डेड़ी अड़ ईस ships चाहिब में हां ओ अलिजीबल है हाई टेर्या स्टेक्ट सेंटीमेटर पारों से तरह ही जरे काद जरे चेस्ट ओ सतर सेंटीमेटर पांच सेंटीमेटर फुल नहीं चाहिए तो एरी जरी क्वालिफिकेशन त्याम दो बच्चों जरे टेक्निकल पोस्ट वाज़े अप्लाई करना और साइंस, फिजिक्स, कमिस्ट्री, मैट ते इंग्लिश चाहिए तोटल मार्क्स पजाब परसंट चाहिए है तो हर विशे चारी परसंट मार्क्स ओने जरूरी है फिर जरे सपाही नर्सिंग असिस्टेंट है और ही उमर हाद भी साड़े सतारां तो तेई सारे बाकी सारी परसंट परसंट नंबर टोटल तो चारी परसंट हर सब्जेक्ट चाहिए है फिर जरी अगली पोस्ट यरी है सपाही कलरक दी जा स्टोर कीपर टेक्निकल जरा एरी उमर हाद भी साड़े सतारां साल तो तेई साल एक अक्तूबर उनिसे ठानवे तो एक एपरल दो हजार थे होना चाहिए तो इडाढ कृठ मोटी एक सो बाठ सेंटीमेटर हाइट चाहिए पार विल्ड़ वी साल देंवेच बच्चा है और पार-पार सत्तंफांज आप तrelar एक ल imagingीर्ड बेच्चे करना, कृटरर डे मर्द साल थे यह साल 20 साल यह पच्चा है वहां च Ł 103.4 साथर सेंटीमीटर है तो कोई रियायत नहीं है तो क्वालिफकेशन एरी जरी है प्लस टू पास एरे बचे आर्ट्स कमर्स ते साइंस कोई भी विशे वाला जरा पास है बच्छा ओ साथ परसन नंबर अवराल होने चाहिए तो हर विशे जो जहां परसन नंबर होने लाजमी ह तो हो बच्छा ही अप्लाई करता है सारी क्वालिफकेशन तर्डी हाइट तर्डी उमर सारा कुछ त्यानल पड़के फिर ही तुहीं आउनलाइन अप्लाई करना है चाहन देना कि जहना सार्टिकेट तार्डा सिरफ नैशनल अपन स्कूल तो सीबीसी तो जहां आईसेसी ज ब्लॉंग कर देऊ और जो कुछ रेलेक्शेशन दिती जान दी है पर वो सार्टिके तड़ा एस्डीम वलो जारी किता है जो को मैनूल सार्टिक नहीं चलेगा एस्डीम वलो जारी किता है फिर हाइट ता डीजिरी है जह जनल डूडी वाले स्पाई वास्ते जहां टैक्नि मेंटर होनी चाहिती है फिर केंड़ेट ने टैस्ट किस तरह होएगा पहले सब्सक्राइब जो तो ही परती वेखन जाना उस ग्राउंड तरह पहलो फिजिकल टैस्ट होएगा ओरे वचे एक पाइंट छे किलोमेटर दाओ करवाई जाएगी त्यान दो एक पाइंट छे किल तरह तरह आली सेकेंड तक करते फिर तानों अटाली नंबर मिलनगे दो वद टाइम वाले नों उत्ते ही डिस्क्वालिफाइगा ओरनों परती नहीं वेखन देती जाएगी फिर पुल अप्स ये रहे है जह 10 पुल अप्स करोगे 40 नंबर जह 9 करोगे 33 नंबर जह 8 करोगे 27 नंबर जह 7 पुल अप्स करते हैं 21 नंबर जह 6 फिर तो लावा 9 फट दिखाई होईगी ओ पार करनी जिरूरी है जिग जाएक बैलनस बलोना तरह जिरूरी है और दोनानों क्वालिफाइग करना पाएगा और ची कोई होल शार्त नहीं है फिर फिजिकल मेजरमेंट हो तो ब नोटिफिकेशन परती दफ्तरोर निकले गया और फिडियाख बनागी वरा लिंक डिस्क्रिप्शन चे दे रहे हैं वीडियो द अखीर जो तुम्हें डाउनलोड करके तसलियन पढ़ साथ तो फिजिकल स्टेंडर की होना चाहिए है फिर मेडिकल टेस्ट ही होना है जिए तो तो फिजिकल मेजरिमेंट चे पूरी हो तो जिए दोड़ चे पास हो जाना है उतला तो बाद तड़ा तड़ा मेडिकल टेस्ट होएगा उत्ते ही होना है जिए तो परती वेखन के हो उसे साईट तही मेडिकल साथ ही बड़ागा जे और चे कोई कैंड़ाइडट यह उन्हों फिट कोशिद कर देता है जानता है फिर उन्हें वाप्स अपने AR उन्हों मिलना है इस तरह रिटन टेस्ट जराएगा यह तो बात जिरह वे उमीदवार फिटनेस सार्टिकेट दोड़ चे पूरा हो जानता है तो फिजिकल मेजरमेंट और ही पूरी है यह उत्रे एक्जामिनेशन वास्ते हो नो गैन्यू लोकेशन कित्रे हो नहीं है डेट तर टाइम उन्हों रिटन टेस्ट बारे उत्र दास देता है जावेगा आउन्लाइन कमन एंटर्स टास्ट वाईगा तो जिद यह अमस्ते ही प्रतिव एक्षन जाए अउधर ही दानो एडमेट कार्ण देता है कि जिर्ये की सारे फेजर्जान चोपास हो जाने कि सिरफ उन्हों गैजिए और है जिर्ष एडमेट कार्ण जिर्वेट कार्ण तो न अन्हों एडमेडिकार जारी किता गया इस तरह है जिन्हों अनुअंफिट कोशित किता गया चलग अन्हों मेडिकल बोर्ड वस्ते पेज जा या गया थिए जैन्नों और तो बाद उनुआ अन्हों आडमेडिकार जारी किता जा है का uns to अायगे देंगा हम इना से दूस्तरिय खे जाने हैं तोत दो प्लेवर और भी सबीक लिया दिखिआ असंते प्लेपमोण है न है कि टृक्न कहने ये डी उसना एनकि युआ कई पिर सार्छ और ऑफ सुन्ड मत रहना है इसलिए त्याहन दाल नोड कर लो, टिक कर लो, करेकर सार्टिवेट तो ही लह गए जाने है, उनना सारे सार्टिवेट ओरिजिनल ते नानल फोटो कापियां अटेस्टर करनी है, सब दो पहला एडमेड काड करना है, तो अनो जरहा ऑनलाइन तो ही प्रेंट करना हो गेरा, और आफल को खचाई फोटो ही आएगी, जहां कम्प्यूटराइज फोटो नहीं चलनी, तो एजूकेशन सार्टिवेट जरे ताटे, किसे भी रहकोनाज स्कूल, कॉलेज यां बॉर्ड उनियूस्टिवेटों जरे तानू जारी किता है कि सरफ ओह ही मननन जोग होने कि सारी यह मार्क शीट्स ते जरे सार्टिवेटों सारे लाएगे जाने तुहीं, मैट्रिक दा, ग्रेजिवेशन दा, जहां प्लास्टू दा, वो सारे दाटिकोल होने चाहिए यह नाल डेटेल मार्क शीट भी फिर यह प्रविशनल सार्टिकेट जहां, ऑनलाइन एजुकर्ण सार्टिकेट मिले है ओह तानू जरे सार्टिफाइड के ओह से बोड जहां जरे इंस्टिचूट ने उनना तो अटैस्टर होना चाहिए दा ओरिजनल जरे मैट्रिक शीट ओपन स्कूल तो होना थे अपने स्कूल लिविंग सार्टिकेट जहां करवा के लिए अपावएगा फिर अबड़ डॉमिशायल सार्टिकेट जहां फोटो लग बाग दॉमिशायल सार्टिकेट तसहील हा जा जहां, त्स्रीक मेजिस्ट्रेट कर सहीं कंडी अर्यानयाय साटिपेट गजिए कंडी अर्याय वह साटिपेट parti अर्यिकर्केट अर्यवक्हागिता अर्यौेट सर्फित ह们 कि कौन कड़ क्राइटर शार्यूहिकष तो तो प्राना नहीं चलेगा, फिर अन्मेरेट सार्टिफिकेट वी इसे तरह ही फोटो लगया, एक्की साल दी, उमर दो छोटे ज़रे, और नो सरपांच मेंसिपल कारपरेशन दे लो, छे मीने दे बेचवच करवाया होना, सार्टिफिकेट जारी किता है, मन्नम जोग होई फिर रलेशन साटिरेट, जहां, एक्सरिसमें दर बच्चा है जायां, इसलों जांकरी कर रही है सब्सक्राइस आर्मी चे और नहीं बच्चा है जहां विड्डो वार्दा बच्चा है और नहीं वासते रेसेंसिप साथी केड रिकॉर्ड आफिस वर्लो जहां साइंड कीता होएगा जिते पर्सनल नंबर रैंक नाम सारा कोई लिख्या होएगा उन्हों टेस्ट कीता होएगा स्टेंप साइन होने चाहिए फिर ही मनन जोग होएगा एब नाल नाल एक अफिड होट विता नो फोटो लोग आके जायन फोटो जरी पिता दी जायन बच्चरी फोटो जायन फोटो जरी ही फस्ट कर देन जुडिशिणारम जिस्ट्र नोटर्या को लो एटेस्टपर करवाकर एब एफिड होटिवेड दे चाहिए वरे मताबिक नहीं मिना होना है, appendix A मताबिक इस तरह एक declaration certificate दासर पया है दे non-judicial stamp paper दे जरा judicial magistrate जहाए executive magistrate को लो attestable होना चाहिए appendix B मताबिक फिर original discharge book होनी चाहिए यह ताड़े पेदा एक service में नहीं और जो नेम, date of birth, candidate दी रिकार्ड जो होनी चाहिए जिरूरी फिर NCC certificate जरा ABC certificate जरा Republic print certificate जरा photograph वाला जो जो प्रविजनल certificate हो फिर NCC group commander दो अटेस्टल होना थाई दा है फिर sports certificate जरा जरे भी sports ना जरे international, national जरे तो भी attend करके है और नहीं जरी यह site दिती है बोले तो पुरी detail दिती ही किन्ना किन्ना होगा लिजीबल ने www.joinindiarmy.nic.indy website तो डाउनलोड करके तो ही अपनी eligibility वेख साग दियो फिर affidavit जरा है दासर पहले non-judicial stamp paper दे notary बलो टेस्ट कीता होना जरा है affidavit दी copy जरी appendix भी जरी दिती ही जरी मताबिक फिर single bank account जरा होना जाएदा है pen card, adhar card, सारा कोछ तो ही नाल लाएके होना ताकि तो जरी select हो जाने हो ताड़ी जरी तनखाज और allowances मिलना ही जरी social benefit मिलने हो जरी मताबिक इस तो लावा बच्चे सब तो तहान देन जरा दौर चल रहा है कोविड दा और वस्ते भी तो बहुत जरूरी है तो ही जिदो आउना है अपने mobile चे अरोगया से तु एप जरा इंस्टाल करके ले होना है और जिदो ग्रीन स्टेटस आप और screenshot पहलो ही लेके तो ही mobile चे लेके होना है तो ही वेखन आउग होते है तो ही एंटर करना तो पहलो screenshot बखोना है फिर ही तो ही अंदर जान देता जाएगा एक होड त्यान देना है जित्तो ही तो ही आउना है त्यान रखना कि कोई भी कंटोर्मेंट जो हों दे अरिया था नहां हो किया हो और रूट तो ही अपना बदल हो फिर उमीदवार नो चला देती है कि अपने नाल फेसमार्ट, हैंड गलव, सैनिटाइजर, पाणी दी बोटल तो जरूर नाल लागे हो तो कोई भी स्यम्टम जड़ा कोविड दे नाल नहीं होना चाहिता जे कोविड दा कोई शम्टम नजड़ा 不ट फिर नाल उससे पढ़ती वेखनवासे नहीं होना चाहिता क्योंकि यह कुसे एक कोई शम्टम खांसी दा जकां दा नाक बाग दा इसे तरह कोई भी प्रॉलम नजड़ा हो हो देघ है के एंटेपलो जरा ओऊएगा एद जरा फार्मेट अपेंडेक्स दिता गया है और मताबिक होना चाहिए फिर नो रिस्क सार्टिफिकेट तरहनों रैली ते जो तुम परतीव एक्षन होना है आप ताड़ा ते ताड़े मापें तरह साइन होना जरू चाहिएदा और सार्टि फिर नो परती ज जरू विखन होना होथे की ये करना ज़ाे चाहिएक पर जाए होगो को ऑर मास्क हरमेशा पागी रखना वोग होड सरस्ट को चाहिए तोosa ही जरू लागा तो ताड़े मास्क कोशिश कारो जैने वाघरे मांश कोशिश द्वारा यूस नहीं करना तो हो çalış़ ति जितो तुह आपने डॉक्मेंट वैरिक्वेसिन करूंट जाना है जैना है जाना हो जाना है जाना है तुछ हार्वाली तुह अपने हाथ तो ओके संसे नटाइज करके जाना है क्योंकि और सारा कुछ हो ते प्याव हएगा social distance की बहुत तेहां डखना है, और कोई भी अंगेली नहां वरती जावे नहीं तो तो इस्ट क्वालिफाई करके वास पर हिता जाएगा तो रेस्पिरेटर हाईजिन तो बहुत त्यान रखना है कि जितो खांसी हों दी जहां शेक हों दी तो तो इन्हों अपने टीशू पेपर ना जुरू कवर करना है तो टीशू पेपर नो तो ही नाल लागे जाए जाए ज़िस्ट भी ना और चीशोट के अपना हाथ साब बनल होने हैं जितानों कोई मुश्किल हों दी ये ब्रेइटिंग चे खांसी जहां बखार दी कोई प्रॉलम नजरा हों दी इमीजेटली उते डाक्टरी हेल्प पास्ते तो इन्हीं काल करना है फिर कॉवर्ड उन्नी ज़रा वैक्शिनेशन सार्टिफिकर्ट दाड़ना होना च इस पेशल इंस्ट्रक्शन जरी है को जिरे सिख अमीदवार ने ओना लूँ वी फोटो मां पाग वाली है ते वी फोटो मां बगेर पाग तो लेके नाल होनी है ने सारी फोटो मां जरी है फोटोग्राफर तो बनी होने चाहिए ये तो ही अपना पूरा अड्रेस जिप तर पाग करके पैन काड जरू लाएकर जाना ये त्यांदेन जो कर लेकि ये किसे बच्चे ने प्लस तू वस्ते प्लस तू बेशते जरह डॉंकरे से अपलाई कर रहा है और आ जरह वोकेशनल स्टीम हा ओ वह वास्ते लिजिबल नहीं होना सिरफ साइन्स वाले जरह फिजिस् पानी पीन वाला होना चाहिए था खासकर कोविट दोर करके तरेकल सैनेटाइजर नपकिन ते मास्क फेस मास्क वाद होने चाहिए था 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 प्रिंट जरू लाएकर जरू लाएकर जरू आइडमिड कार दे जाएं इंडिया आर्मी.nick.in तो डाउन पूरें फरी हों दी मास्क था था रूत रूत नहीं रुष्वत नि दीनी अगिसे था रूत को बच के रहना तो ऑंदर ताड़ अगोका वी मदद नहीं कर से था हो कि योग के ट एसट है रुट्र में पूरी पूरी कम्पूटर आई ते बिलकु ट्रांसपेरेंट है.इसक आपक दायत है आरमी वरलो कि उत्ते किसे भी टाउट नो तो ही पैसे नहीं देने, free of cost है तो है केंडिडिक नो एक जुरूरी स्लाह दिती जान दी कि उस जरह तो शुरू दस्यागे तड़ी एज अप्वालिफिकेशन जरी है परती वेक्षन तो पहलो अपने हर चीज वेक्षन जरी ताड़ी एज काटा जरी वादद पारवाद जरी तो अपना सारा जांच दो बाद ही अप्लाई करो तो किसे नो भी ब्राइब देन दे ता नो बिश्वार देन दे वहर फाड़ा जान दा जान चूठा सार्डिकेट पड़ा जान दा पनिशमेंट देती जावेगी किसे भी सार्टिकेट दे ओवर्राइटिंग जहां कोई स्टैंप नों तो ही मटाया हुए जहां अल्ट्रेशन कीती हुए वह कोई भी नहीं मनना जाएगा जिनने भी डॉकुमेंट है वह सारे सारे गॉवर्मेंट ऑफ अजैंसी वह व्यरिफाई होने हैं एसलिए बाद चो पर्ती वेले या पर्ती दो बाद कोई भी सार्टिकेट आड़ा जाली फड़ा जांदे और तरह सक्त कारों जाएगा जाएगा कि अग्या तो नों किसे भी पर्ती वास्ते लिजिबल डिस्क्वालिफाइगा जाएगा एहोर पर्ती वेले ग्राउंड जाएगा जाएगा किसे तरह कोई भी रोड एक्सिदेंट जाएगा कोई डेथ हो जाएगा और वास्ते आर्मी वालों कोई भी कॉम्पेंसेशन नहीं मिली जाएगा तो आपनी मर्जी ना लोना है तो बांड भी ताड़ेकल प्रवाएगा जाएगा कोई भी अपनी परफॉर्मस वदाओं लेजे तो हो इन ड्राउंड कोई लें देगा तो तो दिस्क्वालिफाइग कर दता जाएगा छ्रीर दे पर्मान टेट्ट्व सिर्व बाहां अरक दोलेकर हाथ ली ली वेच्छ राश अगला हो थे जह फिर ते यह लीक यो चोंक्ति हाथ सब्हुत बैक साइड्ट ली थे फैर ते हो कि टेविडी थे बॉड़ी थे बनया हो गया तरहां बैडिकल टैस्क हो ते द्वारा पिडए साथिकुरिल लिय साथिकुर्ट लिया हें तो इस वरे हम धानों मेडिकल और Красflower से लिए लुझकề की चुर्ट होना करी आरे द्वा पर स्थान पुरह स्थाथिकुर्ट असप दो अर। मोबाईल नमबर परती होनी उत्ते पहला बाहर ही तड़े जमा करए जाने के नहीं पेपर रहे जाने मोबाईल देता जाएगा इसलिए अपने के साथी नो मोबाहिल फुरा के ओना जहां अगरा अंदर ख़र दी कोशिश ना करना ने तर नो डिस्क क्वालिफ करके बार पेज देता है कोरिम फफिकनतों लसे अपना मेडिकल खुद करालो तप पैर डिस्कमझेन प्राइणर कॉना होने होने थे फिजिकल अपना मेज़मिकल और पूरी होने चाहिए है ते चैन्डियेट नू ते आन रखना चाहे थे कि उन्नू तेन तो चार देन भी उते लाग सागते पड़ती जिए प्रोसेजर लंपा है चैन्डियेट जादे हो दे इसलिए तानू वे रहा उते रहें दा अर्रेंजमेंट खुद भी करना पावेगा ते इन तो चार देना बंदवास करके आओ साब आपने कपड़े खान पे इंदे असमान लेके आओ नाब साब दो जुरूरी पेपर जेते नेक्टी मार्किंग होने इसलिए तुक्के नहीं चलने पढ़के आओ तो ही पेपर क्वेश्चन अटेम्ट करो जिन रहा तानू पदा कि रहा है मनों सही आंसर हो रहा है रिजर्ट जेरा ताटी वेबसाइट ते जॉइन इंडिया आर्मी डॉट निक डॉट इन ते देता है कि एरे वसे तम कोई वक्री चिठी नहीं पाएज़ेगे ताटी खुद दी जिम्मेवारी है तो ही एस वेबसाइट नो जो पेपर हो जाएंदा एट तो वेख दे रहो कि जिदो ताटा नो पता रहा है तो ही स्लैक्ट होगी तो इमेजेडली ए आरो नो अपने डॉक्कोमेंट जामा कर आके और नो रिपोर्ट करो फिर भी जिदे ताटानो कोई समझेंज मुश्किल आई है तो ही जिदे आर्मी दा हेलप लाइन नमबर 0173 00113 काल करके भी जा आए और तो भी सारी जानकारी मेर सकती है मैं में इस डिस्क्रिप्शन दे बेच्चे इस नोटिफिकेशन दा लिंक दे रहे है पीडियेफ दा ओने तो ही तसलिन पढ़ लो तो तानो सारी जानकारी सारे ताटे से एजरे शंके और दूर हो जानेगे इसलिए चैनल नो सब् आर्मी दे पड़ती जहां पंजाब सरकारों कोई भी नौकरी निगल रही हो जानकारी समय से मिल सके तन वाद